हेलो एवरीवन देखे अभी इसका निमेरिकल स्टार्ट करते हैं इससे आपको बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा क्रिचोफ्स वल्टेज लोगा ठीक है तो देखो ये निमेरिकल में आपको सरकेट दिखी रहे है इधर भी ये सेल का प्लस है ये माइनस है तो देखो जरा यहां से क्रंट गया होगा ठीक है इसमें कौन सा क्रंट जाएगा बताओ जरा I1 मान ले इसमें क्रंट क्लियर और इधर से भी इसमें क्रंट जाएगा ये वाला मान लिया हमने कौन सा I2 मान लिया और जब इधर से जा होगा और इस वाले में कौन सा जाने वाला है जो इसका ही था ऐएवन और इधर कौन सा जाने वाला है यहां आइटो ऑर यह इसमें तो और यहां भी I3 जोड़ां अचारो एक प्र यहां से फिर सेपरेट होगा तो यह अपना आई 2 इधर जाएगा, clear है कहानी, अब देखो, अब loop, वैसी चलानी है, जैसे मैंने आपको बताया था, current की direction में चलाया करो, तो देखो, उपर वाली loop हम ऐसे चलाने वाले हैं, और नीचे वाली loop हम ऐसे चलाने वाले है, current की direction में, ठीक है, बहुत easy रहने वाला है question, तो देख है, तो देखो, सबसे पहले 1 है, 1 ohm का resistance है, तो IR होता है ना मरे पस, तो 1 ohm, और ये साथ में कितना जाएगा, I1, तो 1 into I1, ठीक है, और किसका आएगा, ये plus का, देखो, plus का कैसे आया, देखो, जैसे ये इधर current जा रहा है, तो इनके sign लगा लिए अगरो, ये plus, ये minus, ये current current ऐसे जा रहा है, ये plus, ये minus, ये current ऊपर ऐसे जा रहा है, plus, minus, क्योंकि current की direction positive तो negative होती है, इसमें भी ऐसी लगा लो, ये plus, ये minus, इधर से ये plus, ये minus, और इधर जाएंगे, तो ये plus, ये minus, clear है बात, अब देखो, जब हम इधर जा रहे हैं, तो IR होता है, I कितना है, I1 और क्योंसा current है, I3, तो 3, I3, ठीक है, और फिर इधर जाओ, इसमें उपर, plus का ही आ रहा है, साइन, तो plus का, और resistance है, 2, और current है, I1, समझे हो, ये IR, IR ही हो गया न, जो हम करते थे, ठीक है, 2 into में, I1, और फिर इधर इस cell पे जा रहे हैं, तो देखो, कितना आ रहा है आपके बा अगर ये equations बनानी आ गए, ये आपको तो देखो, I3 की value के है, I1, plus I2, यहां से पता चली रहा है, नहीं तो आपको बताया हुए, मैंने apply करो, KCL, कहां पर, add, b, b, पे देखो, I1 इधर जा रहा है, I2 भी, इसके पास ही आ रहा है, junction के, तो plus का I1, और ये plus का I2, और I3, living वा प्लस का I1, plus 3, I3 की value है, I1, plus में I2, और ये है again, plus का 2, I1, और ये है आपके पास, minus का 10, minus के 10 को मैं उधर लेके जा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि अब values हैं, तो आपको थोड़ा सा feel होगा, class 10th वाली equations का, ठीक है, तो equal to मैंने यहां 10 कर दिया, को tension वाली बात ही नहीं, minus का प्लस का हो गया, तो अब इनको solve करते हैं, तो देखो, ये हो गया, I1, plus का, और ये अंदर multiply होगा, तो 3, I1, plus में 3, I2, और ये plus का 2, I1, equal to में 10, तो देखो, I1 वाले add कर दो, 3, और ये वाला 1, 4, और 2, 6, 6, I1 ये हो गया, और ये plus का 3, I2 हो गया, और equal to में 10, ठीक है, ये तो यहां लिख देते हैं, apply KVL, in closed mesh बोल दो, या loop बोल दो, इसलिए आपको, अब समझ में आ गया होगा कि voltage low को हम mesh low क्यों बोलते हैं, ठीक है, तो in closed mesh, इसमें लगा हो दरा ये वाली C, B, E, D, C, ये ही लगने वाली है, C, B, E, D, C, ठीक है, close करना है, इसलिए दुबारा C पर लाके खतम करते हैं, ठीक है, नहीं तो भी सौच रहोंगे, कि rectangle हो गया रहा है, लिखते है, C, B, E, D, ठीक है, लेकिन इसको closed में बनाना है, तो इसलिए C, E, D, तक लगाना है, ठीक है, इसी तरीके से चल रहा है, ठीक है, अब देखो, यहां से start हो जाओ, पहला sign क्या अ हो रहा है, तो 5, I, 2, plus का 5, I, 2, क्योंकि sign पहले plus का करो रहा है, फिर इदर जा रहे है, तो कौन सा sign ना करो रहा है, minus का, minus का 5, equal to 0, क्या समझ में आ रहा है, बताओ, clear हो रही है, चीज इतनी है नहीं, अब देखो, यह वाला, I, 2 ही आएगा, plus में, और यह 3, I, 3 की value, I, 1, plus I, 2 है, यह plus का 5, I, 2 है, और यह minus 5 उदर जाके, plus का 5 बन गया, चलो, इनको solve करते हैं, अब, I, 2, plus में, 3, I, 1, plus 3, I, 2, multiply कर दिया अंदर, plus में, 5, I, 2, equal to, में, 5, अब देख लो, I, 1, वाले, I, 1 में, add कर तो, I, 2, वाले, I, 2, में, 3, I, 1, तो सिंगल है, मैं, 3, I, 1, पहले के, 9, I, 2, equal to, में, 5, clear है बात, यह हो गई आपके पास, second equation है, ठीक है, तो अब देखो जरा, elimination method, जब हम लगाएंगे, मतलब, दो equations को solve करना है, तो यह अब 10th का काम है, आपके पास, ठीक है, तो elimination method में, हम कैसे देख रहे हैं, तेखो, यह 3, I, 2 है, और यह 9, I, 2 है, same value ही न ही है, तो सबसे पहले, तो same value बनानी पड़ेगी है, तो same है ही नहीं, तो same कैसे बनाते हैं, बता हो जरा, देखो, या तो इसको 3 से multiply कर दो, ताकि 3, 3, 9, 2 बने, और 9, 2 यहाँ ही है, समझ रहे हो, या फिर, इस वाली equation को, किस से कर दो, 2 से कर दो, ताकि 2, 3, 6, यह बन जाए नहीं, तो आपको जो सिखाई ही है, वो क्या सिखाई ही है, जैसे इसका 6 है, वो इस पूरी equation से multiply कर दो, इसका 3, इस पूरी equation से multiply कर दो, लेकिन वो बहुत लंबा चला जाएगा, समझ रहे हो, तो बहुत easy way में हमें, हमें तो eliminate ही करना है, ठीक है न, तो किसी एक equation को अगर multiply क करके बन रही है वो बात, तो क्या दिक्कत है फिर, ठीक है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, इस वाली equation को 2 से multiply कर रहा हूँ, तो अगर इस equation को 2 से multiply कर रहा हूँ, तो देखो क्या आएगा, यहाँ से 6 I1, प्लस 9 to the 18, I2, और equal to 10, यही बनेगी आपके पास बात, क्या नहीं, इसक समझ में आ रही है यह नहीं, multiply वाली, ठीक है, किसी एक equation को भी multiply कर सकते है, यह जूर नहीं होतार दोनों को ही करनी है, समझ रहे हो बात को, तो यह धियान में रखने है, आपको main हमारा काम होता है, eliminate करने का, ठीक है, और eliminate कोई भी अगर एक term सेम हो जाए, तो elimination में जाती है, वो हमें देखना पड़ेगा, addition करनी है या, subtraction करनी है, ठीक है, तो यहां subtraction में जाने वाली है, क्यों देखो, यह 6i1, यह 6i1, subtract में क्योंते है, साइन चेंज दोते हैं, उसके वाइस यह minus बन जाएगा, और यह 6i1 से, cancel जाएगा, इस वाली 6i1 से, ठीक है, यह यह यार बा ठीक है, यह आगई, 6i1, plus में 3i2, equal to 10, और यह 3rd कितनी है, 6i1, plus का 18i2, equal to 10, देखो, subtraction करनी है, तो यह sign minus का हो गया, क्योंकि यह already plus का था, यह plus का है तो minus का, इधर plus का है, तो यह भी कितना होगा, आपके पास, minus का होगा, clear है इतनी बार, बता दो, यह देख लो, इधर, यह वाला plus का था, तो minus कर दिया, यह plus का था, माइनस, और यह वाला भी plus था, तो minus कर दिया, ठीक है, तो देखो, अब यह वाला cancel होगा, अब देख लो, यह minus का 18 है, यह plus का 3 है, बताओ कैसे solve होगा, plus minus minus sign which is greater, तो minus का sign आएगा, क्योंकि 18 के साथ minus है, और plus minus minus किया हमने, तो minus 18 में से 3 minus करो कितना होता है, 15 I2, और यह भी देखो plus minus minus, और वैसे भी यह same term में हो रहा है, इधर, ठीक है, तो यह हमारे पास 0 ही होगा, तो यह 0 आगया, तो यानि कि I2 की value कितनी आएगी, 0 अपन मे minus 15 यह उपर होता, 0 नीचे होता, फिर आता infinity, something upon 0 is infinity, बात समझे रहो, और 0 उपर है, तो यह 0 ही होगा, तो I2 आया 0, तो अगर I2 0 है, तो मैं I2 की value को put करूं, first में, तो मैं I1 निगा सकता हूं, तो देखो, put value of I2 in equation, first, first में put करो, देखो, 6 I1 plus 3, यह नाब के बास, I2 की value 0 ह तो multiply 0 equal to 10, तो 6 I1, यह तो 0 ही हो गया, equal to 10 आया, तो I1 की value कितनी आ गई, 10 by 6, इसको cut करो, 2, 5 जा 2, 3 जा 6, ठीक है, तो I1 की value आई है, वो कितनी आ गई है, आपके पास यह, 5 by 3 ampere, ठीक है, इसको आप point ओ में करना चाते हो, तो कर ले न, कोई दिक्कर वाली बात नहीं है, अब उसने तो आपको कहा था, इस branch में calculate करना है, तो हमारे पास तो I1 और I2 यह आई है, ठीक है, I1 देखो इस branch में है, I1 इस branch में है, यह भी निकल गया, इधर I2 है, और इधर भी I2 है, तो यह तो निकल गया सब, यह वाली branch बची, इसमें I3 है, तो I3 अभी हमने देखा य कितना था, I1 प्लस I2, तो I1 पता है, I2 पता है, I3 निकल जाएगा, देखो यहाँ करते हैं हम, we know that I3 is equal to में कितना है, I1 प्लस में I2 है, I1 आया है हमारा 5 by 3 और I2 कितना आया है, 0 आया है, तो यह कितना आ गया हमारे पास, 5 by 3 ampere, समझ रहो यह यह I3 आ गया, तो तो तीनों करंधी, फ्लो हो रहे है, आया समझ में कुछ नहीं आया है, तो एक बार खुद ट्राई करो, ठीक है, आयेगा, कुछ इतना मुश्किल नहीं है, ओके, थैंक्यू,